सबी लोगों का एक बर फेशे साउगत करते तो दोस्तों जैसे यहाँ पर अभी आप लोग दिखोगे मार्केट के अंदर आज एक बहुत इंटरस्टिंग पैटन की रिट किया कल जैसे मैंने इस वीडियो के अंदर आप लोगों के सब्सक्राइब अगर ग्याप अपन हो जाता है तो इस टाइब से में कहिने की एक हेड एंड सोल्डर की पैटन की एक्सपोडेशन कर रहा हूँ यहाँ पर दोस्तों एक ट्विस्ट में आप लोगों को सारे चीज़ों को रिमॉब करके आप लोगों को एक्स्प्रेशन करूँ फर्स्ट यहाँ पर अभी आप लोग देखोगे आफ्टर ग्याप उपेंडिंग मार्केट के अंदर कहीं न कहीं यहाँ पर आप लोग अब देखोगे मार्केट के अंदर आफटर ग्याप उपेंडिंग जितना पौइंट फोल्ड वा उससे जदा तेजी से मार्केट अपने आपको रिकोवरी कर लिया यह जो साइन है ना कहिने कि यह दोस्तों ब्यारिस मार्केट का साइन ही नहीं यह कहिने कि बुलिस मार्के की expedition है and after this market के अंदर हलका से retracement हुआ and after retracement market आपने आपको move करने की कोशिस किया ओपर ले के आने की कोशिस किया है so यह जो sign हो रहा है दोस्तों market के अंदर जिस type से market जितना point नीचे आया आप देखोगे one two three four five five candle वान्दा 50 minute में market नीचे आया और just 20 minute में market आपने आपको strong recovery जिकाया इस चीज़ को देखते हुए कहिने की मेरा जो view है ओ कहिने की थोड़ा changes हुआ और मेरा mentality ऐसा हुआ कि market यहां से कहिने की अपने आपर side की जो momentum यह continue कर सकता है because market की overall texture कहिने की यहां पर bullish था market के अंदर no doubt last Monday को एक बहुत ही downfall की देखने को मिला market gap भी खुला मेरा view point भी था कहिने की downside का but this type से market आपने आपको candlestick हिसाब से market recovery कर रहा है यहां से कहिने की मेरा आपना view change की और मैंने यहां पर P की जाएगा दोस्तों मैंने यहां पर C position बने और मेरी expectation था कि market यहां से ऊपर आ जाएगा because of reason मैंने आप लोगों को explain किया on market market अपने आपको recovery किया यहां से मेरा mentality बना for buying side so that reason यहां पर अब देखो कि it is my position book अब मेरे position book देखो कि मैंने यहां पर काईने के 22600 P के के अंदर position बना आफ्टर इस मेरा sell काईने की यहां पर heat हो गया और मेरा 2598 point की around मैंने यहां पर काईने की loss book कर लिया overall market के अंदर जो youtube के अंदर analyze था head and shoulder pattern की साथ से market गिरा but बहुत ही volatility के साथ गिरा पहली बात तो market यहां पर open हुआ open होने के साथ support break down करते हुए नीचे आके फिर उपर आ जाना फिर उपर आके फिर नीचे आना फिर उपर आके फिर नीचे आना तो wallet rate के साथ market गिरा right but अभी next what next मेरा का क्या view है कि स्टैब से में market को देख रहा हूँ no doubt market के अंदर जो मेरा view है वो कहिने कि यहां से आभी downside का view है और clear card में market के अंदर downside जाऊंगा उसके लिए कुछ condition में आप लोगों के साथ share out करो यह जो लेबल में ने आप डौ करके रखा है जो support था जो अभी resistance की तरह work कर रहा है जब तक market is resistance को touch नहीं करता है या market इसकी उपर प्राइस नहीं आता है तो market के अंदर basically मेरा कोई भी आपर साइट का view नहीं रहेगा overall simply मेरा कल का view में सेम रख रहा हो after the gap up opening market के अंदर support breakdown के साथ मेरे एक downside का view होगा या market flat open होने के साथ उपर आएगा तो मेरा buying side का view तब तक नहीं होगा जब तक market 22,940 जो level में ने docker की इसको touch ना करते है इसको break कर गी उपर ना आ जाते तो मेरा overall flat open होने के साथ जैसे उपर आएगा तो मैं wait करूँगा market support breakdown करने के लिए आइदर market gap down खुल दे, after the gap down opening resistance breakout करता है तो definitely यहाँ पर short term के लिए आपर side की momentum आएगा बन मेरा planning रहेगा कि resistance breakout के साथ आपर side की momentum को ignore करके मैं यहाँ पर किस type से downside momentum के अंदर आपने position बना पाऊ उसकी सबसे में try करूँगा अगर market बहुत जदा gap down हो के resistance breakout करता है हो सकता है मैं short term momentum catch करने के लिए आपर side के लिए जाओ जलसी दिल अपने profit book करूँगा और second date मेरा downside कही रहे तो overall आप क्या सकते हो के मेरा जो overall view रहेगा कि after gap down opening market resistance breakout करे after market gap down opening resistance breakout करता है तो यह आपर side का short term के लिए भी होगा बर overall कही नहीं कि उसके बाद market नीचे ही downside की momentum ही हम लोगों को देखने को मिल सकता है right I hope all of you clear एकदम simply view और market आज भी से momentum तो अच्छा हुआ market के अंदर हम लोगों की जो pattern हो भी create हुआ but candlestick की कुछ behavior को देखते मेरे अपने view change किया because no doubt market अपने lifetime high के अंदर ख़रा हुआ एक strong bullish situation में market ख़रा हुआ है and after the strong bullish situation market इस टाइप से अपने आपको recovery करने के लिए try कर रहा था यह कहीन है कि hopefully buying sign market की indication हो सकता था so that reason मैंने आपर एक buying side का tail लिया but overall market अपना जो head and shoulder pattern ही उस pattern को follow करते मार्के नीचे आ रहा है उसी सब से market के अंदर मैंने एक level भी यह इस level की ऊपर जब तक price नहीं आ रहा है मेरा aggressive buying side का कोई भी decision नहीं होगा यह इस level को एक पर touch भी ना करता है अगर देखो assume करो कि इस level को touch भी करता है ना इस level के आसपास प्राइस घूमता है तो भी मेरा buying side का view हो सकता है बट जब तक इस level को touch ना करे इस level के ऊपर ना आए या इस level को touch ना करे तब तक मैं buying side का कोई भी view नहीं देखूंगा because market के अंदर top में hate and solder patent successfully create हो गया है and hate and solder patent के जो support है वो भी breakdown हो गया है तो hate and solder patent उपर बनना कहिने की already downside market की indication है और उपर से hate and solder patent जब तक fail ना हो जाते तब तक यहाँ पर मैं कोई भी buying side की planning नहीं करूंगा I hope all of you clear and let's see अभी देखते है market की हिस हिसाफ से move करता है okay